हेलो वाइस तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हाउ टू एफेक्टिवली रीड एंसीयाटी हर कोई रीड करता है चाहिए प्लास सिक्स्त में हो सैवन्त में हो नाइंत में हो त्वेल्थ में या फिर किसी भी आप कॉंपटेटिव एक्जाम की प्रेपरेशन कर र होने वाले हैं वीडियो बहुत च्छोटी होने वाली है इससलिए सबी लोगों से रिक्वेस्टे की वीडियो को किप्रा करके एंड तक देखें इससे पहले यह समझना जरूरी है कि एफेक्टिव रीडिंग का मतलब क्या होता है तो एस पढ़ने के लिए नहीं पढ़ रह तो effective reading का मतलब यह होता है कि आप जो भी जी पढ़ रहे हो उसको आप साथ-साथ याद करते जाओ और उसको आने वाले exam में जो भी आपका exam आने वाले है जिस भी आप exam की preparation कर रहे हो जो भी आपने पढ़ा है उसको वुछ चीट apply कर पर हो that is effective reading अब इसको करा कैसे जाए इसके कुछ simple tricks हैं कुछ formulas हैं कुछ methods हैं जिनको follow करके आप NCIT को effective तरीके से पढ़ सकते हूं the very first method कि जब भी आप कोई first time reading कर रहे हूं किसी भी chapter का आप किसी भी NCIT book कर जब आप first time reading करते हैं उस time आपके हाथ में pencil होना बहुत ज्यादा जरूरी है यह बहुत ज्यादा common point है but most important point यह है कि first time reading करते हैं आपके हाथ में pencil होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो कोई भी chapter रीट करते हैं उसको आप स्टार्टिंग से लेकर स्क्रैच से लेकर उसको एंड तक रीट करो first time ठीक है उसको जलदी जलदी रीट करो quick way में उसको रीट करो और साथ में जो भी आपको important ल उसके बाद आपको उसके exercise की तो question होते हैं जो back questions होते हैं उनको आपको देखना है और उसको जो भी आपने पढ़ा है जो भी आपने pencil से underline किया है उसमें से आपको answer निकालना है जैसे कि एक example लेते हैं कि आपने electricity chapter पढ़ा आपने last time का electricity chapter पढ़ा तो उसके बाद जैसे आप आपने उस chapter को बढ़ा complete किया first reading आपने back exercise में गए और आपने question लिखा कि what is electricity let's say an example what is electricity तो जो भी आपने पढ़ा NCRT book में आपका उसमें से answer find करना है इससे होगा क्या कि जब आप उस particular question का answer ढूलने जाओगे तो उसके साथ आप उस पूरे topic को दुबारा पढ़ लोगे तो ऐसे करते करते जब आप हर एक question का answer अपनी NCRT में से पढ़ोगे तो ऐसे करते करते आपकी उसी chapter की second time reading हो जाएग तो अब आपको पता कि कौन से point important है कौन से point important नहीं है तो आपको अब highlighter से उन सारे important points को highlight करना है highlight करते वक्त एक important चीज में आपको बताना चाहता हूं कि unwanted keywords को highlight मत करना जैसे कि what for the ऐसे words को highlight करने से बचना because इसका इतना importance नहीं है आपको highlight सिर्फ उन words को करने जो की main keywords है उस topic के जो भी main definitions है या जो भी main formula से जो main terms हैं उन keywords को highlight करना है ताकि आप एक मन्त बाद दो मन्त बाद जा फिर बहुत दिनों बाद जब आप उस दुबारा चैप्टर को पढ़ो तो आप सिर्फ वह highlighted point ही पढ़ो ताकि आपको वह chapter दुबारा पूरी तरह से revise हो जाए तो अभी तक हमने बात करना है किया anxiety को कैसे effectively पढ़ा जाए बट किसी भी चीज को किसी भी topic जो भी आप topic पढ़ रहे हो उस topic को पढ़ने के पीछे आपके approach क्या होने चाहिए उस बार में बात कर लेते हैं तो आपको यात करना है डबलू हड़ू formula अभी डबलू हड़ू formula क्या है डबलू हड़ू का मतला कर रहे हो आपको यह डबलू हड़ू formula याद करना है इसका मतलब है कि what how and why तो को भी topic पढ़ रहे हो आपको उस topic को पढ़ने से पहला आपको यह समझना चाहिए कि उस topic में है क्या अब लेट से आप topic पढ़ रहे हो magnification तो आपको पता होना चाहिए कि what is magnification आपको पहले इस पर focus करना है कि what is magnification उसके बाद आपको करना है why magnification मतलब कि हम लोग क्यों पढ़ रहे है उसका application का है रियल लाइफ में उसके बाद how कि हम लोग कैसे इसको यूज करते हैं कोई भी subject पढ़ रहे हो किसी भी class का पढ़ रहे हो आपको यह जो formula है WHW इसको हर topic पे apply करना यह हर topic पे fit बैठता है उस topic का मतलब क्या है what उस topic को क्य यह पढ़ रहे हैं किया फिर कैसे वो यूज होगा हाओ तो इस point of time तक हमने सारी बाते कर लें कि ncrt को कैसे effectively read किया जाए और मैंने आपको एक important formula आपने जो भी पढ़ा है जो भी chapter आपने पढ़ा है उसको अगर आप एक से दो पेज में summarize कर सकते हो तो आप उसको लंबे समय तक याद भी कर सकते हो जैसे आपको example दिखाता हूं जैसे यह class 12 physics का chapter number 6 electromagnetic induction है तो जब मैंने अपने time में preparation करा था तो मैंने हर एक chapter को एक या दो पेज में summarize कर दिया था जैसे आप यहाँ पर example देख सकते हो इस chapter में तो यह electromagnetic induction का chapter है और इसको मैंने सिर्फ एक से दो पेज में जो डबल पीने वाला पीज होता है उसको मैंने पूरे chapter को summarize कर दिया था तो इससे क्या होता है कि जो भी main keywords है या फिर जो भी main theorem है फिर main definition है या फिर main formula है उसको हमाई इस एक से दो पेज में summarize करना है अब पूरा chapter को summarize करने के लिए आपको सिर्फ keywords को summarize करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप पूरी-पूरी definition लिखोगे तो दो पेज में आप summarize उसको नहीं कर सकते हो तो summarize करना का formula क्या है कि जो भी topic अब जो भी chapter आपने पड़ा है उसमें main keywords main definition या फिक कोई main most important formula है उसको ही आपको note करना है तो मालो कि अगर आपको एक से दो महीने बाद उस chapter को revise करना है तो आप क्या करोगे आप इन short notes को जो आपने एक से दो पेज में short notes बनाए थे आप इनको देखोगे अगर आपको सारे points mind में याद आ जा र है इसका मदलब कि आपका आपका वो chapter है वो complete है आपको उसको दुबार रिवाइस करने की ज़रत नहीं बट अगर इन short notes में जो भी आपने points लिखे हैं आपको अगर आप इनको रिटेन नहीं कर पार हो अगर आप इनको याद नहीं कर पार हो तो आप उस particular topic को अपने आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक कर देना आपको लाइक करना चाहते हो तो प्लीज आप एक लाइक कर देना और अगर आप पहले बार चैनल को सब्सक्राइब भी जरूट करना क्योंकि 78 परसेंट से ज्यादा audience जो की मेरी वीडियो को देखती है उन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आपको कॉंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मुझे भी पता लगेगा कि मैं ऐसी अच्छा कॉंटेंट इन फ्यूशर बनाऊं और इस वीडियो को अपने साहे दोस्तो के साथ शेर भी जरूर करेगा ताकि उनका भी बेनेफिट हो उनको भी फायदा हो तो आज किस वीडियो में इतना ही जल्दी मिलते है नेक्स वीडियो में